नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अन्वेष और आइए शुरू करते हैं अपना प्रोजेक्ट। तो फ्रेंड्स, लास्ट वीडियो में हमने अपना डिलीट का जो ऑप्शन था वो पूरा कंप्लीट किया था यहाँ पे, और डिलीट मैंने करके भी सारा कुछ आपको चेक करवाया था कि डिलीट जब आप कोई कर रहे थे, इंसर्ट कर रहे थे, डिलीट कर रहे थे, तो वो सब परफेक्टली काम कर रहा था। तो यहाँ पे भी हमें क्या करना है, अब हमें एडिट पे काम करना है, ठीक है। और एडिट पे ये जो एडिट का ऑप्शन बना हुआ है डिलीट का, इसको हटा करके यहाँ पे पेंसिल का ऑप्शन बनाना है, है ना, तो वो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। व्यू पे मैं जाता हूँ और यहाँ पे ट्रैश की जगह पर पेंसिल कर देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो ये गायब हो गया है। ओके ओके ओके, अभी क्या कहते हो भाई, अब आ गया पेंसिल, ठीक है। तो एडिट करने का ऑप्शन ये आ जाता है। ओके, तो अब क्या करना है कि जब भी कोई यूजर एडिट पे क्लिक करेगा तो उसके सामने एक वेरिएबल देखिए यहाँ पे एक्टिव हुआ है एडिट बॉक्स का, और इसी के साथ एक आईडी यहाँ पर मिली है वन की। अंडरस्टैंड? यहाँ पे क्या कहा गया कि index.php पर जाओ, एडिट बॉक्स एक वेरिएबल लेकर के जाओ और उसको आईडी असाइन करो वन, और वो वन आईडी किसकी है, वन आईडी इस बॉक्स की है जो कि यहां से उठाई जा रही है, बॉक्स आईडी वन, क्योंकि इसी के अकॉर्डिंग हमें इसी को जो है बेस बना के आगे हमें इसको अपडेट करना रहता है। ओके, तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे एडिट पे क्लिक करने पर आईडी एक्टिवेट हो रही है, तो ये वेरिएबल एक्टिवेट हो रहा है। तो अब हम सीधी सी बात है कि एक काम कर लेते हैं कि जब आप देखो बॉक्सेस को इंसर्ट कर रहे थे तो ये एक फॉर्म आ रहा था इंसर्ट करने का, तो मैं पूरा का पूरा यही फॉर्म कॉपी करता हूँ और यहाँ पे बॉक्स की टाइटल और उसका डिस्क्रिप्शन दोनों ला करके डेटाबेस से प्रिंट करवा देता हूँ यहाँ पे, तो वो भी एक सही तरीका रहेगा। तो सिंपल सा मैं चलता हूँ और मैं यहाँ पे इंसर्ट बॉक्स जो है अपना, इसको पूरा कंट्रोल ए करता हूं और कंट्रोल सी कर लेता हूं, और यहाँ पे कंट्रोल एन प्रेस करके एक नया पेज ओपन करता हूं और इसमें कंट्रोल वी कर देता हूं इसको, ठीक है। इसके साथ ही साथ यहाँ पे इसको कंट्रोल एस करके सेव करता हूं एडमिन एरिया के अंदर, और इसको नाम देता हूं एडिट बॉक्स का, एडिट बॉक्स का, ठीक है, edit box dot P H P. Good, ये हो गया हमारा। अब इसमें अगर नीचे देखा जाए तो ये जो क्वेरी लिखी हुई है इसकी हमें नीड नहीं है, बाय the way need तो है लेकिन ये इंसर्ट की नीड नहीं है, यहाँ पे अपडेट होगा, तो इसको अभी हम इग्नोर करते हैं, इसको भी हम लास्ट में आकर इसको सारा करेक्ट करेंगे। उससे पहले इसमें बहुत कुछ हमें चेंजेस करने होते हैं, वो चेंजेस मैं करता हूँ। और उससे भी पहले मैं index.php पर जाता हूँ और वहां पे इस वेरिएबल को एक्टिवेट करके एक यहाँ पे फॉर्म को, क्योंकि यहाँ पे ये पेज जो मैंने नया नया पेज अभी बनाया ना एडिट अंडरस्कोर बॉक्स, इस पेज को हमें इंक्लूड करना है। कहाँ पे इंक्लूड करना है, जब कोई एडिट पर क्लिक करे तो यहाँ पे डिस्प्ले होना चाहिए ये पेज, ठीक है। तो इसके लिए हमें चलते हैं अपने index dot P H P पे और यहाँ पे इसको पूरा कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। और इनको कहते हैं कि भाई अगर एडिट बॉक्स आता है यूआरएल में तो आप edit box dot P H P को इंक्लूड करना है आपको। ये करके हमने सेव किया तो ये देखो आ गया बॉक्स, ठीक है। ये पेज तो इंक्लूड हो गया और यहाँ पे ये जो आईडी है, अब इस आईडी को टारगेट करके ये पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन, जो आईडी यहाँ पर एक्टिव होगी वन है, तो वन की ये पूरी इंफॉर्मेशन हमें यहाँ पे डिस्प्ले करनी है। यानी यहाँ पे देखो ना वन एक्टिव है, ये वन, तो इस वन को हम टारगेट करेंगे और इसी वन को बेस बना के यहाँ पे बॉक्स आईडी वन मिलेगी और ये पूरी रो हम कॉपी कर लेंगे और इसी रो को हम टाइटल में और डिस्क्रिप्शन में शो करवा देंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे इंसर्ट बॉक्स की जगह अपडेट बॉक्स। तो वो तो मैं लिख ही देता हूँ सबसे पहले कि ये जो है डिलीट बॉक्स हटा देता हूँ, उसकी नीड नहीं है, इंसर्ट बॉक्स भी हटा देता हूँ, edit box, view box, view box हट गया, एडिट बॉक्स में आ गए। अब यहाँ पे इस पे लिख देते हैं एडिट बॉक्स, ठीक है, यहाँ पे लिख देते हैं एडिट बॉक्स। उसके बाद टाइटल बॉक्स में है तो टाइटल में बॉक्स टाइटल है, ठीक है, ओके नो प्रॉब्लम। ये मैं नेम ऐसे ही रहने देता हूँ, नेम के साथ मैं कुछ नहीं करता हूँ। लेकिन यहाँ पे क्या करता हूँ कि ये इसकी एक यहाँ पे एक मैं बना देता हूँ वैल्यू, ठीक है, और वैल्यू में php के थ्रू हम कुछ इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले करेंगे। अब वो इंफॉर्मेशन डिस्प्ले कैसे करेंगे, उसके लिए हमें उस इंफॉर्मेशन को गेट करना होगा। और गेट कैसे करना है वो सबसे पहले हम यहाँ पे आते हैं, php को स्टार्ट करते हैं और php को एंड करते हैं। और उसके बाद जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो आईडी यहाँ पे एक्टिव हो रही है, इसी आईडी को टारगेट करके हमें डेटा को यहाँ से फेच करना है, ठीक है। तो कैसे, हम कहते हैं कि भाई अगर if is set dollar underscore get, ठीक है, मैंने कहा कि अगर गेट होता है एडिट बॉक्स, ठीक है, तो क्या करो, मैंने कहा कि अगर यूआरएल में एडिट बॉक्स आता है, यहाँ पे एक और ब्रैकेट रहेगा ऐसे, ठीक है, इफ सेट ऐसे, if it's set dollar underscore get dollar underscore get edit box, यार सही तो है, ये गलत क्यों कह रहा है? मैंने php भी स्टार्ट की, php भी एंड कर दिया यहाँ पे, और if it's set dollar underscore get edit box यहाँ पे गुड, और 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 ठीक है, नो प्रॉब्लम। तो मैंने इसको यहाँ तक किया और उसके बाद हमने कहा कि एडिट कर दो, ये एरर क्यों है ये मुझे नहीं समझ आ रहा है। यहाँ पे एरर वैसे कोई होनी तो नहीं चाहिए क्योंकि हाँ अभी खत्म हो गई है, ठीक है, अभी खत्म है। तो अभी क्या है, इफ इज सेट, मैंने कहा कि भाई अगर यूआरएल में एडिट बॉक्स एक्टिव है तो आगे का काम करो। तो आगे का काम क्या करना है, पहले तो वो चेक करेगा कि क्या यूआरएल में एडिट बॉक्स एक्टिव है, तो वो कहेगा जी बिल्कुल एक्टिव है, क्योंकि यहाँ पर देखो आप एडिट बॉक्स एक्टिव है। तो वो फिर उसकी वैल्यू को चेक करेगा कि उसकी वैल्यू क्या है, वन है। तो कहेगा यार चलो ठीक है, तो एक काम कर लो यहाँ पे कि एडिट बॉक्स में जो वैल्यू है, एडिट बॉक्स में जो वैल्यू है उसको पहले ला करके इस नए वेरिएबल में हमारे स्टोर कर दो। किस नए वेरिएबल में, इस एडिट बॉक्स की जो वैल्यू है वो वैल्यू ला करके यहाँ एडिट बॉक्स में डाल दो। तो उसने कहा चलो ठीक है भाई, हमने डाल दिया। ओके, ये काम हो गया। हम्म, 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 ओके ओके गुड। आफ्टर दैट मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू को मैंने गेट किया, ठीक है। और यहाँ पे हमने कहा कि आप एक काम करो कि एक क्वेरी चलाओ, बॉक्स की एक क्वेरी चलाओ, ठीक है। और उस क्वेरी में एक क्वेरी आप चलाओ और उस क्वेरी में आपको करना ये है कि ये जो एडिट बॉक्स की वैल्यू है वन, उस वैल्यू को टारगेट करके टेबल में जो इंफॉर्मेशन है उसको गेट कर लो, फेच कर लो पूरा। तो हमने कहा कि select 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 all from, ठीक है, table name, what is table name, table name is box section, ठीक है, select all from boxes section, ठीक है, वेयर वेयर बॉक्स आईडी, हमने कहा कि भाई जिसकी बॉक्स आईडी ऊपर, मैंने कहा कि बॉक्सेस सेक्शन से उस रो को पूरा सेलेक्ट कर लो जिसका बॉक्स आईडी इस बॉक्स आईडी के बराबर हो, ठीक है। और उसके बाद में वो हमने पूरा सेलेक्ट कर लिया।
ओके, ये हमने पूरा सेलेक्ट कर लिया। गुड, ये पूरा हो गया। अब क्या करना है इसके बाद, हमने कहा कि भाई चलो गेट भी हो गया, अब इसको रन करा दो, रन बॉक्स कर दो, ठीक है। और रन बॉक्स करने के लिए यहाँ पे MySQLi क्वेरी, ठीक है, इसमें कनेक्शन को भेज दो पहला, और दूसरा इस बॉक्स टाइटल को भेज दो यहाँ पे ऐसे, और इसको सेव कर दो, ठीक है। ये हो गया। अब हमने गेट कर लिया सारी इंफॉर्मेशन को वहां से रन करवा के, ओके। अब वहां पे जो भी डेटा हमको मिलता है उसको हमें क्या करना है, फेच करना है। कैसे, वो मैं दिखाता हूं आपको। मैं कहता हूं रो बॉक्स, रो बॉक्स, और यहां पे कहता हूं माई एस क्यू एल आई फेच अरे, और यहाँ पे मैं वो एरे को भेज देता हूं जिसमें सारी इंफॉर्मेशन आ गई है, ठीक है। ये हो गया, ओके। अब इस रो बॉक्स में सारी इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो यहाँ पे मैं कहता हूं कि पहले तो बॉक्स की आईडी निकाल लो, बॉक्स आईडी मैं एक बार और ले लूंगा अभी यहाँ पे जो वहां से निकल कर आ रही है। तो वो कैसे निकल के आ रही है, वो इससे निकल के आ रही है, वो इससे निकल के आ रही है, की के थ्रू वो आएगा बॉक्स, नहीं बॉक्स आईडी, बॉक्स आईडी आएगी, है ना, बॉक्स आईडी आ जाएगी, ओके। और उसके बाद में बॉक्स आईडी आ गई, फिर इसको हमने कॉपी कर लिया यहाँ पे एज इट इज और थ्री टाइम्स पेस्ट किया, फिर बॉक्स आईडी के बाद बॉक्स टाइटल आ जाएगा एंड देन बॉक्स का डिस्क्रिप्शन आ जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन को नाम दे देता हूँ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन का, टाइटल को नाम दे देता हूँ यहाँ पे टाइटल का, और ID as it is ID ही रहने देता हूँ। गुड, ये इतना हो गया। अब हमने क्या किया कि जो भी आईडी यहाँ पे एक्टिव हो रही है उस आईडी के अगेंस्ट हमने यहाँ से डेटा को फेच किया हुआ है और फेच करके यहाँ इन नए वेरिएबल आईडी, टाइटल और डिस्क्रिप्शन में ला करके स्टोर करवा दिया, ठीक है। अब क्या करना है, अब ये करना है कि ये जो हमारा बॉक्स टाइटल का इनपुट फील्ड है और बॉक्स डिस्क्रिप्शन का है, इसमें हम इस इंफॉर्मेशन को डिस्प्ले कर देते हैं जो डेटाबेस से हमने अभी यहाँ पे निकाली हुई है इस तरीके से। तो बॉक्स आईडी तो अभी नीड नहीं है, बॉक्स टाइटल की जरूर नीड है, तो मैं इसको लेकर के चलता हूं और यहाँ पे वैल्यू में मैं एको कर देता हूं, ठीक है। बॉक्स टाइटल को कंट्रोल एस करके सेव करता हूं ठीक है, और यहाँ पे डॉलर लगाना मत भूलिएगा, ठीक है। और उसके बाद मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो देखो ये आ गया, बेस्ट प्राइसेस टाइटल आ गया वन का जो है, क्योंकि वन का टाइटल यही है ना, बेस्ट प्राइसेस। अब इसके बाद में टेक्स्ट एरिया में यहाँ पे भी मैं php के थ्रू एक को कर देता हूँ, क्या, बॉक्स DESC डिस्क्रिप्शन, और यहाँ पे कर देता हूँ एको। गुड, सॉरी एको दो बार हो गया, एको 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 एको, यहाँ पे डॉलर लगा देता हूँ, ठीक है, कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे आके मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो इसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। ओके गुड, अब ये दोनों इंफॉर्मेशन देखो हमें यहाँ पे मिल गई है वन के अगेंस्ट वन में देखो ये दोनों इंफॉर्मेशन पड़ी हुई थी, ठीक है, ये हो गया। ओके, अब यहाँ पे ये जो इंसर्ट बॉक्स है इसको कर देते हैं अपडेट बॉक्स। यहाँ पे सबमिट को मैं सबमिट ही रहने देता हूँ, कंट्रोल एस करके सेव करता हूँ और इसको अभी रिफ्रेश करता हूँ तो ये देखो अपडेट बॉक्स हो गया, ठीक है। अब इतना काम तो हमारा हो गया कि हमने, अ, जो भी यहाँ पे यूआरएल एक्टिव हो रहा था, अब मैं अगर बात करूँ, अ, व्यू बॉक्स की, यहाँ पे मैं किसी और पे भी जाता हूँ तो ये देखो उसका पूरा आ जा रहा है, ठीक है। और फिर से जाता हूँ व्यू बॉक्स पे, मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो देखो इसका पूरा आ जा रहा है। तो ये हमारा काम कर रहा है पूरा ठीक से, ठीक है, एडिट बॉक्स। अब हमें क्या करना है कि अब यहाँ पे अगर कोई इंफॉर्मेशन हम चेंज करते हैं तो उस इंफॉर्मेशन चेंज को हम ले जा करके जो नया हम अपडेट करेंगे वो हमारे टेबल में जाके स्टोर होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए आते हैं नेक्स्ट वीडियो में और इसका हम लॉजिक लिखते हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो।